नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस घंटी के आइकन को दबाएं, ऑल सेलेक्ट करें हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों फाइनली Redmi की तरफ से Redmi Note 8 and Redmi Note 8 Pro launch होने जा रहा है 29 अगस्त को चाइना के अंदर। और ये दोनों स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाले इंडिया के अंदर, मतलब कि दिवाली से पहले लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर। वैसे तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको यहाँ पर Redmi Note 8 Pro चाहिए, लेकिन आप में से दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे ही है जिनको Redmi Note 8 चाहिए, जो कि 10-11 हज़ार के प्राइस रेंज में आपको एक बजट लेवल का स्मार्टफोन मिल जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले पर्टिकुलर Redmi Note 8 के बारे में, जिसमें आपको मिलने वाला है 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, साथ में दोस्तों स्नैपड्रैगन का पावरफुल प्रोसेसर, और दोस्तों इसके अलावा आपको 4D curve glass मिल जाता है, जो कि ग्लास बैक डिजाइन है इस Redmi Note 8 में। तो दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहे, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं Redmi Note 8 and Redmi Note 8 Pro launch होने जा रहा है 29 अगस्त को चाइना के अंदर। एंड इस बार दोस्तों Redmi Note 8 में आपको ज़्यादा मेजर अपग्रेड देखने को मिलने वाला है Redmi Note 7 से। तो दोस्तों अगर आप पुराने स्मार्टफोन को अपग्रेड करना चाहते हैं तो Redmi Note 8 आपके लिए काफ़ी बड़ी चॉइस रह सकती है। तो सबसे पहले हम Redmi Note 8 के बारे में स्पेसिफिकेशन के बारे में जान लेंगे। तो दोस्तों Redmi Note 8 का जो डिस्प्ले इस बार देख सकते हैं 6.3 इंच के ऊपर फुल HD+ display, जो कि ड्यू ड्रॉप नॉच डिस्प्ले है। एंड साथ में दोस्तों इसमें आपको मिलता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिजाइन को लेकर तो इसमें आपको मिलने वाला है कलर ग्रेडियंट डिजाइन, जो कि 4D curve design है दोनों स्मार्टफोन में, Redmi Note 8 and Redmi Note 8 Pro में। तो दोस्तों इस बार का जो डिजाइन है काफी आपको 4D curve मतलब कि ग्लॉसी डिजाइन मिलने वाला है दोनों स्मार्टफोन में। एंड दोस्तों बात करेंगे कैमरा को लेकर तो इस Redmi Note 8 में आपको मिलने वाला है 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप, जिसमें आप देख सकते हैं प्राइमरी सेंसर आपको मिलने वाला है 48 मेगापिक्सल का सोनी IMX586 का sensor, 8 megapixel ultra wide angle के लिए, 5 मेगापिक्सल आपको मैक्रो लेंस के लिए एंड 2 मेगापिक्सल पोर्ट्रेट लेंस के लिए आपको 4 सेंसर देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों काफी अच्छी बात है कि इस बार Redmi Note 8 में आपको 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलने वाला है, वो भी बजट लेवल में। एंड साथ में दोस्तों आपको फ्रंट सेल्फी कैमरा मिलने वाला है 60 मेगापिक्सल या फिर 20 मेगापिक्सल का सुपर सेल्फी मिलने वाला इस Redmi Note 8 में। तो दोस्तों इस बार Redmi Note 8 का जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है उसमें भी आपको यहाँ पर अपग्रेड देखने को मिलने वाला है। साथ में दोस्तों बात करेंगे परफॉर्मेंस को लेकर, मतलब कि प्रोसेसर को लेकर, तो इस Redmi Note 8 में आप देख सकते हैं आपको पावरफुल प्रोसेसर मतलब कि लेटेस्ट प्रोसेसर मिलने वाला है स्नैपड्रैगन का 665 का प्रोसेसर। और दोस्तों ये स्नैपड्रैगन का 665 का प्रोसेसर है, recently launching Realme 5 and Xiaomi के Mi 3 में यूज किया गया है, तो काफी पावरफुल प्रोसेसर है। एंड साथ में दोस्तों Battery बैकअप की बात की जाए तो 4500 मतलब कि 4500 mAh की battery backup Redmi Note 8 and Redmi Note 8 Pro में दोनों में देखने को मिलने वाली है। साथ में दोस्तों टाइप सी पोर्ट है, आपको फास्ट चार्जिंग मतलब कि क्विक चार्ज 4.0 के सपोर्ट भी इस दोनों डिवाइस में देखने को मिलने वाला है। एंड दोस्तों गेमिंग लवर्स के लिए देख सकते हैं आपको यहाँ पर गेमिंग के एक्सेसरीज भी मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं आपको अल्ट्रा मतलब कि लिक्विड कूलिंग का सिस्टम भी देखने को मिलने वाला है, जो कि कॉपर क्रिस्टल के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। एंड आप देख सकते हैं TUV का सर्टिफिकेशन मतलब कि गेमिंग नेटवर्क के लिए आपको सर्टिफिकेशन भी इस दोनों डिवाइस में देखने को मिल चुका है। तो दोस्तों गेमिंग के लिए, कैमरा के लिए ऑलराउंडर स्मार्टफोन अगर आप लेना चाहते हो तो Redmi Note 8 एक बेस्ट चॉइस रहने वाला है।
साथ में दोस्तों MIUI 10 के साथ आपको एंड्रॉइड पर अपडेट आपको इस Redmi Note 8 में आउट ऑफ the box देखने को मिलने वाला है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे वेरिएंट की, तो इस Redmi Note 8 के 3 वेरिएंट देखने को मिलने वाले हैं, 4GB 64GB, 6GB 64GB and 6GB 128GB का स्टोरेज, मतलब आपको 3 वेरिएंट देखने को मिलने वाले हैं। एंड दोस्तों बात करेंगे प्राइस को लेकर, तो इस Redmi Note 8 की जो बेस्ट वेरिएंट की प्राइस आप देख सकते हैं 10,999, मतलब कि 11,000 के आसपास इस Redmi Note 8 की प्राइस इस बार रहने वाली है। साथ ही में दोस्तों बात करेंगे इंडिया लॉन्च डेट की, जो Redmi Note 8 and Redmi Note 8 Pro Diwali से पहले लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बस इसी Redmi Note 8 के बारे में बात करने वाला था। तो दोस्तों मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, और फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.